एलविन प्रिसली को दुनिया के कौन नहीं जानते है। रॉक एंड रोल तो सबसे पहले उन्होंने ही बनाये थे। अपने जिंदेगी में वो धन और दौलत के बिल्कुल बुलंदी को छूँचुके थे। सिर्फ 31 साल की उमर में ही उनकी बाजार में 71 ब्रैंड चालू था। लाखों लोग उनके एक कौनसर्ट देखने के लिए सालों तक इंतिजार करती रहती थे। उनके हातों के एक स्पर्स पाने के लिए फैन स्पागल हो जाते थे। वो दुनिया के पहले सिंगर थे जो प्राइवेट जेट में घुमते थे। 500 मिलियोन रेकॉर्ड बेचने की रेकॉर्ड भी जिनके नाम पर है वो ही है ऐल्विन प्रिसले। कॉंसार्ट के समय पे जब वो अपना जैकेट फेंक देते थे तो वो लाखों रुपय में निलाम होता था। यही एल्विन प्रिसले एक तीन जब अपने घर पार अकेला ही बैठे थे। तब उनके सेग्रेटरी ने उनसे पूछा था लाखों करोरो फैंस बना कर जिंदेकी में इतना साधा सपल होने के बाद आपको कैसा महसूस हो रहा है। तब एल्विन प्रिसले ने जबाब में कहे थे खुद को बहुत ही अखेला महसूस करता हूँ। ऐसा लगता है जैसे सब कुछ बस खतम हो चुका है। लाखों लोग जिनके कॉंसर्ट देखने के लिए बागल बन जाते हैं। वो ही कह रहे है कि वो बहुत ही अकेला है। सरब 41 साल के उमर में ही वो मर चुके थे। उनके मौत के असली बज़ा अकेला पन और बहुत जादा नसा करना ही था। साइद बो अकेले पन से ही धक चुके थे। और इसी लिए ही जादा नसा करने लग गए थे। और धीरे धीरे मौत के मुँ में सो गए थे। सारे जिन्देगी बर लोगों को इंस्पिरसन देने बाले डेल करने की भी एक ही राही के सावारी थे। लाखो डॉलर के बिस्तर पर सोने बाले माइकल जैक्सन को भी रात बेरात नींद नहीं आता था। बो भी अकेले थे। दस सिलिपिंग बिल खाने के बावजूद भी वो दो घंटे से जादा नहीं सो पाते थे। करोरो फैंस होने के बावजूद भी आखिर में मौत के मुँ में ही चले गए थे। दुनिया के सारे महान बेक्तियों के अंदर एक थे नेपोलियोन बोनापाड जिन्दगी की कामियावी की बुलंदी को छोने के बाद। नेपोलियोन ने कहा था सारे दुनिया को साइद अपने पैरो तले रख सकता हूं लेकिन जिन्दगी भी कितनी अजीब है। एक दिन भी मुझे सांती नहीं मिली है, ऐसे दुनिया में बहुत सारे उधारन है, पैसे इंसान को इलाज और दबाई तो दे सकता है, पर बेहतर स्वास्त नहीं दे सकता, अच्चे महेंगे बिस्तर भी दे सकता है, पर चैन की नेंद नहीं दे सकता अच्चे खाना भी दे सकता है पर हजम करने की ताकत नहीं दे सकता है दुनिया के ऐसे कामियाब इनसानों को आखिर किस चीज की कमी थे महंगे घर, गारी, नाम क्या किसी चीज का कमी थी उनके पास उनके पास जब एक ही चीज़ की कमी थी और बहुत ही मानसिक सान थी हमारे जिंदगी में अक्सल लोग पैशों के पीछे ही भागते रहते हैं भगवान स्रिकिस्ने ने भी भगबत गीता में कहे है कि इनसान पहले जिंदगी के आदे समय धन के बीचे भागगर अपने जिंदगी को और अपने स्वास्त को हानी पहुचाते है और जिंदगी की बाकी समय पे अपने खोय हुए स्वास्त को वापस पाने के लिए उस धन को ही नस्ट करते रहते हैं और आखिर में ऐसे मरती है कि वो कभी भी इस दुनिया में साइद आया ही ना हो। अक्सर देखा जाता है एक हर रोज 200 रुपए रोजगार करने वाला आदमी चैन की नींद लेता है। पर सुईस बैंक में 200 करोर रुपए रखने वाला इनसान कभी भी चैन की नींद भी नहीं ले पाता है। और इसलिए जिन्देगी में सब कुछ चाना ही सब कुछ नहीं होता है। यूँकि जिन्देगी में अगर आप सब कुछ पा लेंगे तो फिर आपकी जीने की इच्छा भी साइद नहीं रहेगी। झाले ही। झाले ही।